ग्रामिन शेत्र में यहां पर मैं हरान था स्वच्छता की मज़ाक उड़ाई जा रही थी क्या कारण है मैं समझ नहीं पा रहा हूँ जी हम में से कोई नहीं है जो गंदगी में रहना चाहता है और हम यह भी जानते हैं कि स्वच्छता यह बिहेवेर का हिश्चू जादा है इ लिकिन अगर हम और मैं कहूंगा हम राजनेता कभी-कभी कम पड़ रहे हैं मैं इस देश के मिडिया का अभिननदर करना चाहता हूं कि स्वच्छता के अंदोलनों उसने उठा दिया आज सम मिडिया के द्वारा स्वच्छता के लिए हिनाम दिये जा रहे हैं function किये जा रहे है स्वच्छता के समय में आज हिंदुस्तान के वरना सरकार के किसी भी कारकम में मीडिया नेगेटिव करें वो बहुत स्वाभा भी कहें यह एक अप्पात कारकम ऐसा है कि जिसको सरकार से भी राजनेताओं से भी दो कदम आगे मीडिया के लोग गए हैं और स्वच्छता को एक इस बात के लिए बड़े आगरे ही थे मुझे तो डर लगता है कभी आज मात्मा गांधी होते और स्वच्छता की बात करते और हम लोग यही भाशा बोलते क्या क्या है क्या हम लोग को जिम्मेबारी नहीं क्या समाज में बढ़नाव लाने के लिए कोई सकारात में कोई ची वो 60% पहुचा रहे हैं और हम जब बात करते हैं टॉयलेट की अब तल्पना कर सकते हैं गाओं की महिलाओं के शेहर में भी जुगी जोपड़ी में रहती हैं कितनी पीडा होती है अंधेरा नहीं होता तब तक वो सहुचाले नहीं जा सकती है यह यह दर्द होना चाहिए य यह टूतू मेमे का विशेह नहीं है जब मजाग उडाते हैं कोई बहुत फिडा होती है यह यह मजाग का विशेह नहीं हो सकता है